हेलो, मेरा नाम चंद्रहास है, study smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे banking awareness से एक और पार्ट, जिसमें Cheques and Its Type पे हम चर्चा करेंगे कि चेक क्या होते हैं और उनके कितने प्रकार होते हैं, सबके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। तो इस वीडियो को देखने के बाद ना तो सिर्फ आप ये समझ जाएंगे कि चेक होते क्या हैं और कितने टाइप्स के होते हैं, बल्कि आप किसी और को भी समझाने में सक्षम हो पाएंगे कि चेक के टाइप्स क्या होते हैं और उनमें क्या डिफरेंस होता है। तो banking awareness से रिलेटेड आपने अगर पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं, जिसमें मैंने banking terminology, C R R, S L R, treasury bills और हिस्ट्री बैंक से रिलेटेड सब कुछ बता रखी है, अगर आपने नहीं देखा है तो वो पूरी प्लेलिस्ट का लिंक यहाँ पे मैं दे रहा हूँ, जिस पे क्लिक करके आप वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। और banking awareness, या इसको मैं दूसरे शब्दों में कहूँ, जो आपके एग्जाम वगैरह में financial awareness के टर्म से भी कभी-कभी इसको रिलेट किया जाता है, तो वो सारे टर्म आपको क्लियर हो जाएंगे, जिससे आप न्यूज़ वगैरह जब पढ़ते हैं आपको पता नहीं चल पाता है कि क्या चीज़ बढ़ रहा है, क्यों बढ़ रहा है, कैसे हो रहा है, तो वो सारी चीज़ें आपकी दूर हो जाएंगी। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि चेक होता क्या है। तो चेक को वैसे कहा जाता है क्या है, एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है। तो चेक हमारा क्या होता है कि एक तरह का समझ लीजिए ऑर्डर है जो आपके डॉक्यूमेंट के फॉर्म में रहता है, जैसे हमारे पास पेपर में रहता है चेक, ठीक है, जो एक तरह का ऑर्डर है जो एक व्यक्ति देता है, और वो ऑर्डर किसके ऊपर होता है, बैंक के ऊपर होता है कि वो चेक लेकर के जो व्यक्ति बैंक के सामने जाएगा तो बैंक को वो एक तरह का वो ऑर्डर होता है जिसको देख करके बैंक उस पर लिखे हुए पैसे को चेक देने वाले व्यक्ति को देना होता है। तो यहाँ पे इंग्लिश में लिखी हुई पूरी डेफिनेशन है ये चेक की कि cheque is an instrument in writing containing an unconditional order, ठीक है, मतलब इसमें कोई कंडीशन नहीं होती है। Address to a banker, sign by the person who has deposited money with the banker, requiring him to pay on demand a certain sum of money only to or to the order of certain person or to bearer of the instrument. देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पे आपको देखने को मिल रही हैं कि जिस भी बैंक के साथ आपका अकाउंट है, आप केवल उसी बैंक से चेक काट सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपके अकाउंट अगर एसबीआई में है तो आप किसी दूसरे बैंक का जाके चेक काटेंगे, नहीं, जिसके साथ आपका अकाउंट है उसी के साथ आपको चेक काटना है, उसी बैंक का चेक काटेंगे जो आपको मिलेगी चेकबुक। और यहाँ पे बात होती है कि ये क्या कैसा होता है, अनकंडीशनल ऑर्डर होता है और ये ऑन डिमांड होता है। ऑन डिमांड का मतलब समझिएगा कि जब भी आप चेक लेकर के, जैसे आपने किसी को चेक दिया, तो जब वो चेक देता है व्यक्ति, तो बैंक ऐसा उसको नहीं कहता है कि आपको पहले पूर्व सूचित करना चाहिए था तब हम आपको पैसे देंगे, या आप चेक लेके पहुंचे तो बैंक कहेगा आपको ऐसे पैसे नहीं मिलेंगे, आपको आ, दो तीन महीने का वेट करना होगा, फिर आपको जाके ये चेक आपका मैच्योर होगा, फिर पैसे मिलेंगे। ऐसा कोई कंडीशन नहीं होती, ऑन डिमांड होता है। जब आप डिमांड करेंगे बैंक को वो पे ही करना होगा, बशर्ते आपके अकाउंट में पैसे होने चाहिए, ठीक है। वो बात नहीं है कि आपके अकाउंट में पैसे नहीं होंगे तभी आप चेक लेके पहुंचिए, ठीक है। पैसे होंगे तो आपको पैसे आपको तुरंत के तुरंत मिलते हैं, ठीक है। या तो आपको कैश में मिलेंगे सामने, या फिर आपके अकाउंट में जाते हैं क्लियर होके। वो सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे।
तो मेरे ख्याल से चेक क्या होता है आपको समझ में आएगा, ज़्यादा इसमें कुछ टेक्निकलिटी नहीं है जो आपको नहीं समझ में आती है, और बहुत सारे लोगों को तो पता भी होता है कि आपका चेक क्या होता है, जिन लोगों का थोड़ा सा कॉमर्स बैकग्राउंड होता है उनको तो डीपली पता होता है। फिर भी यहाँ पे जो बेसिक हमारा रिक्वायरमेंट है वो है इसके टाइप्स पे। इसके टाइप्स पे बहुत सारे आपके क्वेश्चंस भी निकल के आते हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। जनरली होता क्या है कि अगर आपको हर एक चेक का टाइप पता है कि इसका मतलब क्या होता है हर एक चेक का, तो कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप बहुत ईजिली पिक कर सकते हैं, मतलब डिफरेंसेस को पिक कर सकते हैं और ईजिली बता सकते हैं कैसा चेक आपका होने वाला है। तो चलिए इस पार्ट में मैंने टोटल चेक को 10 भागों में विभाजित किया हुआ है। देखिएगा क्या क्या चेक्स हैं वो, मतलब बहुत ज़्यादा फाइन डिटेल में कहें तो। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला कौन सा चेक है, तो यहाँ पे पहला जो चेक है उसे क्या कहते हैं, बियरर चेक यहाँ पे कहते हैं, ठीक है। तो बियरर चेक कैसा चेक होता है, तो bearer cheque are the cheque which withdraw to the cheques owner. This type of cheque normally used for cash transaction. किस तरह के जो चेक होते हैं वो कैश ट्रांजेक्शन के लिए यूज किए जाते हैं। However such cheques are risky. This is because such cheques are lost, the finder of the cheque can collect payment from the bank. इस तरह का चेक अगर आपका खो जाता है तो जो भी उसे पाता है व्यक्ति वो वहां से पेमेंट ले सकते हैं। देखिए इस चेक में होता क्या है कि इसमें आपका यहाँ पे जैसे नाम लिखा हुआ है पे टू ये, और यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है ऑन बी और बियरर लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या है कि ये हो चेक किसी के नाम पे भी उससे कोई मतलब नहीं है। ये चेक अगर आप लेके जाएंगे बैंक के पास, ठीक है, तो बैंक पे आप ये चेक देंगे तो बैंक की तरफ से आपको क्या होगा कि ये चेक लेकर के आपको जितना रुपए यहाँ पे लिखा हुआ है वो वापस में मिल जाएगा, ठीक है। तो ये इस चेक की खासियत होती है, ठीक है। बियरर चेक की खासियत यही होती है कि यहाँ पे एक तो आपका लिखा रहेगा और बियरर, और बियरर लिखा होने का मतलब ही क्या है कि ये आपका जिसके भी नाम पे होगा उसको चेक मिल जाएगा, या फिर इस चेक को लेकर के कोई भी व्यक्ति जाएगा तो उसे चेक मिल जाएगा। लेकिन नॉर्मली होता क्या है कि जैसे हम बैंक में जाते हैं तो जब भी हम चेक से कोई भी अमाउंट डिडक्ट करते हैं या चाहते हैं कि हमको मिले, तो जैसे थर्टी सेवन थाउजेंड बड़ा अमाउंट कुछ भी होता है तो बैंक वाले आपसे क्या कहते हैं कि आप अपनी आईडी कार्ड वगैरह कुछ भी दिखाइए जिससे प्रूव हो सके कि आप ही अंकित शर्मा हैं, या कुछ भी कंडीशन को चेक करने के लिए आपसे आईडी कार्ड वगैरह मांगा जाता है। ऐसी इसके साथ कोई कंडीशन जुड़ी नहीं हुई है कि बीरर चेक के साथ आपको जरूरत पड़ेगी आइडेंटिफिकेशन की, लेकिन जो हमारे रियल लाइफ में होता है वो कंडीशन बता रहा हूँ कि आजकल बैंक वाले मांगते हैं, ठीक है। तो चेक बियरर आपका होगा तो इसकी जो सबसे बड़ी क्या कहते हैं कमी वो होगी कि अगर आपने इस तरह का चेक खो दिया, ठीक है, यहाँ पे आपके साइन वगैरह रहेंगे, इस तरह का चेक आपने खो दिया तो होगा क्या, जिसको भी ये चेक मिलेगा वो जाके किसी भी बैंक में इसको सबमिट करा के आपके जितने पैसे आपने लिखे हुए अगर ब्लैंक छोड़ा हुआ है तो उसमें पैसे भर करके वो सारे पैसे कैश में ही ले सकता है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है कि जनरली यूज्ड फॉर क्या है, कैश ट्रांजेक्शन के लिए, मतलब ये चेक आप देंगे, बैंक आपको पैसा दे देगा। ठीक है, मेरे ख्याल से समझ में आया आपको बियरर चेक का मतलब क्या होता है। दूसरा टाइप हम पढ़ते हैं क्या, ऑर्डर चेक। ऑर्डर चेक का मतलब क्या होता है, जैसे यहाँ पे बियरर लिखा था तो वो आपका या तो जैसे यहाँ पे और बियरर की जगह ऐसे जैसे और बियरर यहाँ पे लिखा हुआ था ना, तो और बियरर या तो वो कटा हुआ होगा ऐसे, या फिर और बियरर की जगह पे ही आपका क्या लिखा होगा, और ऑर्डर। तो इसका मतलब क्या है कि और बियरर नहीं है और ऑर्डर है, मतलब यहाँ पे जिसका भी नाम, ये आपका सारा स्पेसिमेन कॉपी ही है, मतलब किसी के नाम का असली का चेक नहीं है ये, तो जिसके भी नाम का ये चेक होगा केवल उसी व्यक्ति को ये चेक मिलेगा। ये क्या है, ऑर्डर पे है, मतलब ये मिहिर बजाज यहाँ पे लिखा हुआ है तो ये मिहिर बजाज को ही ये चेक मिलेगा। तो इस तरह के चेक के साथ थोड़ा सा आपका सिक्योरिटी ये रहता है कि ये जो चेक होगा ये केवल मिहिर बजाज को ही मिल सकता है। मिहिर बजाज जाएंगे तो उनको इस तरह का चेक देंगे तो उनकी आइडेंटिफिकेशन वगैरह करेंगे और उनको ये जितना भी अमाउंट होगा वो दे देंगे। ठीक है, हमने जो इससे पहले देखा था, इससे पहले क्या देखा था, बियरर चेक। इसकी एक खास बात क्या थी कि इसको ट्रांसफर किया जा सकता है, मतलब जैसे अंकित शर्मा के नाम का चेक है तो अंकित शर्मा किसी और को भी भेज के अपने नाम का चेक दे करके किसी और को भी भेज के पैसे मंगा सकते हैं बैंक से। ठीक है, लेकिन ये क्या होता है कि ऑर्डर चेक में कुछ लोगों को खैर पता नहीं होता है कि ऑर्डर चेक को भी ट्रांसफर किया जा सकता है। जैसे कि ऑर्डर चेक का मतलब तो ये होता है कि जिसके नाम का है केवल उसी को मिलेगा, लेकिन इसको भी ट्रांसफर किया जा सकता है, जैसा कि यहाँ पे लिखा भी है, such a cheque is payable to the person specified therein as a payee, मतलब यहाँ पे पेई में जिसका नाम लिखा है उसको, और to anyone else to whom it is endorsed, transferred यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा है, या फिर उस व्यक्ति को जिसको ये ट्रांसफर किया गया हो। तो इसमें होता क्या है, टेक्निकलिटी में अगर जाए तो होता क्या है कि इसी चेक के पीछे जिस भी व्यक्ति का पेई में यहाँ पे नाम है वो इस चेक के पीछे उस व्यक्ति का नाम लिखता है जिसको ये ट्रांसफर वो करता है और अपने साइन वगैरह करता है, जिसके बाद ये वाला चेक क्या होता है, ट्रांसफर भी किया जा सकता है। तो ये काफ़ी टेक्निकल टर्म होता है, लेकिन इतना जान के रखिए ऑर्डर चेक को ट्रांसफर भी किया जा सकता है, एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट होता है। ओके, चलिए तीसरा टाइप देखते हैं क्या है, क्रॉस्ड चेक। क्रॉस्ड चेक का मतलब क्या होता है कि जैसे आपका ये पूरा चेक है, अगर इसके कोने पे मैं यहाँ पे दो ऐसे पैरेलल लाइंस ऐसे क्रॉस कर दूं तो इसको क्या कहेंगे, क्रॉस्ड चेक। और इसके अंदर मैं ऐसे लिख दूं अकाउंट पे ही, तो ये भी आपका क्या हो जाता है, अकाउंट पे ही चेक। कुछ लोग इसको भी और टाइप में निकाल देते हैं कि क्रॉस चेक अलग हो गया, अकाउंट पे ही चेक अलग हो गया, बात एक ही है। इसका मतलब क्या हो गया, अगर मैंने यहाँ पे डबल लाइन या डबल पैरेलल लाइन यहाँ पे खींच दी तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये अब चेक कैश में ट्रांजेक्शन इसका नहीं हो सकता है। मतलब ये जो भी व्यक्ति इसको लेके जाएगा तो ये चेक केवल और केवल अकाउंट में ही जाएगा जिस भी व्यक्ति के नाम लिया गया है। जैसे मैं मेरा नाम मान लीजिए मिहिर बजाज है, मुझे ये चेक किसी से मिलता है तो मैं जाके इसे अपने बैंक अकाउंट में लगाऊंगा तो ये मुझे कैश में पैसा नहीं मिलेगा। ये चेक मैं लगाऊंगा तो दो से तीन दिन के अंदर ये पैसा जो, जो भी यहाँ पे होगा ये दूसरे जो भी पर्सन जिससे लेके आया हूँ चेक उसके अकाउंट से कट करके मेरे अकाउंट में पैसा आएगा, मतलब कैश में उनका कोई भी लेना देना नहीं होता है। यहाँ पे कह रहे हैं कि ये पैरेलल लाइन आप खींचिए और किसके साथ आप नॉट निगोशिएबल या आई एंड को या कोई अकाउंट पे ये सब चीज़ें अगर आप लिख देते हैं तो आपका ये क्या हो जाता है, क्रॉस्ड चेक हो जाता है। खैर फिलहाल आप ये जान के रखिए, आपके इससे एमसीक्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, केवल अगर पैरेलल लाइन ही खींची जाए और अकाउंट पे या कुछ और नहीं लिखा हो तो क्या वो मान्य होता है? तो जी हाँ, मान्य होता है। उसी तरह जैसे यहाँ पे अकाउंट पे आप लिख के रखेंगे तो मान्य होगा, वैसे केवल आप डबल लाइन भी खींच के रखेंगे तो भी वो मान्य वैसे ही होता है। तो इसकी खास बात क्या है कि इसमें कैश ट्रांजेक्शन आपका नहीं होता है। इसमें अगर आपने डबल क्रॉस कर दिया है तो जिस भी व्यक्ति के नाम पे चेक है उसके अकाउंट में ही ये पैसा ट्रांसफर होता है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। तो काफ़ी सिक्योर तरीका होता है। आजकल जो हमारे इंडस्ट्रीज़ हैं या जो भी हमारे लेन देन होते हैं उसमें इसी तरह के आपके चेक का इस्तेमाल होता है। कैश ट्रांजेक्शन की वजह पे सब लोग अकाउंट पे ही चेक देते हैं, जिससे क्या होता है कि किसी भी तरह का फ्रॉड वगैरह होता है तो उसे ट्रेस करना काफ़ी आसान होता है, क्योंकि ये पैसा कैश में नहीं लेन देन होता है बल्कि किसी ना किसी के अकाउंट में ही जाता है, तो उसे ट्रेस कर पाना काफ़ी आसान हो जाता है। चलिए आगे चलते हैं हम। अनक्रॉस चेक या इसे ओपन चेक भी कहते हैं, तो बात एक ही है, चाहे अनक्रॉस्ड चेक कहिए या ओपन चेक कहिए, बात एक ही है। इसका मतलब क्या है कि आपका ये सिंपल सा ऐसा चेक रहता है, इसमें जो भी साइन वगैरह करना है वो आप करते हैं। यहाँ पे और ऑर्डर या और बियरर जो भी आपको लिखना है यहाँ पे लिखे रहेंगे। खैर यहाँ पे और ऑर्डर ही रहेगा, लेकिन यहाँ पे खास बात क्या होती है कि यहाँ पे जो दो पैरेलल लाइन हमने खींची थी वो यहाँ पे खींची नहीं होती हैं। तो इस तरह का जो भी चेक होता है जहाँ पे आपकी दो पैरेलल लाइन्स नहीं होती उसे ओपन चेक कहते हैं या फिर अनक्रॉस्ड चेक के नाम से जाना जाता है। तो ऐसे चेक में क्या होता है कि इसको जो भी आपका चेक है वो आसानी से कोई भी व्यक्ति जाके यहाँ पे कैश ट्रांजेक्शन भी कर सकता है। मिहिर बजाज के नाम पे चेक है, अगर ये और ऑर्डर है, किसी ने ट्रांसफ़र मिहिर बजाज को ही अगर लेना है तो जाके बैंक में इसको सबमिट करेंगे और ये कैश में भी उस पैसे को ले सकते हैं, ठीक है। या फिर वो किसी को इसको ट्रांसफ़र कर देते हैं तो वो उस वो भी वो पैसा ले सकता है। तो ऐसे में ट्रेस कर पाना थोड़ा सा यहाँ पे मुश्किल होता है अगर चेक आपका अनक्रॉस्ड होता है तो। तो इस तरह का जो भी चेक होता है, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है an open cheque may be a bearer cheque और एन ऑर्डर वन, कि इस तरह का जो भी चेक होगा वह तो बियरर चेक होगा या तो ऑर्डर वन होगा, दोनों में से कुछ भी हो सकता है। बस उसमें खास बात क्या होती है कि यहाँ पे दो पैरेलल लाइन जो खींची होती है वो नहीं प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं पोस्ट डेटेड चेक की, या जिसे हम पीडीसी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। कई लोग इसे पीडीसी चेक भी कहते हैं, ठीक उसी तरह जैसे कई लोग पीएनबी को पीएनबी बैंक भी कहते हैं, जबकि पता नहीं है पीएनबी के अंदर ही बैंक इंक्लूडेड है और पीडीसी के अंदर चेक इंक्लूडेड है, ठीक है। तो पीडीसी आप कह सकते हैं, सही तरीका होगा कहने का। मतलब क्या है, post dated cheque. Post dated cheque का मतलब क्या है कि जैसे मान लीजिए आज है 9 तारीख, 9/12/2016 है आज, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं किसी को चेक दे रहा हूँ और यहाँ पे जो ऊपर डेट वाला कॉलम है इसमें मैं डेट डालता हूँ जीरो नौ जीरो एक दो हज़ार सत्रह। तो यहाँ पे देखिए चेक मैं कब दे रहा हूँ, आज दे रहा हूँ मिहिर बजाज को ही, लेकिन डेट कब की है उस पर कि 9 तारीख और जनवरी का महीना 2017 की ये डेट यहाँ पे डाली हुई है। तो अभी ये डेट आई नहीं है, मैंने इस डेट का चेक काट के उनको दे दिया है। तो ऐसे चेक को क्या कहते हैं, पोस्ट डेटेड चेक, जो कि आपके फ्यूचर का डेट का चेक होता है। तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि मिहिर बजाज को अगर ये मैं चेक काट के देता हूँ तो मिहिर बजाज इस चेक को ले जाके 9 तारीख से पहले भी बैंक में सबमिट करके पैसा ट्रांसफर करवा सकते हैं या तो कैश ले सकते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। ऐसा क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे जो डेट पड़ी होती है वही मान्य होती है, आपको ये चेक कब मिला है उससे कोई भी मतलब नहीं होता है, ठीक है। तो आप 9 तारीख को ही पैसा, 9 तारीख से पहले नहीं ले सकते, 9 तारीख को ही पैसा ले सकते हैं या फिर उसके बाद से, ठीक है। तो ये आपका क्या होता है, पोस्ट डेटेड चेक। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे लिखा है a post dated cheque can not be honoured earlier than the date on the cheque. इसे जो भी डेट यहाँ पे पड़ी हुई है उससे पहले ऑनर नहीं किया जा सकता है, उससे पहले हिंदी में कहते हैं भंजाया नहीं जा सकता है, ठीक है। कई बार कई लोगों को कंफ्यूजन होती है, जैसे यहाँ पे साइन करना होता है तो अगर यहाँ पे जिसके भी साइन होने हो, मान लीजिए उन्होंने ऐसे साइन कर दिया और साइन करने के साथ साथ यहाँ पे नीचे मैंने डेट भी डाल दी जीरो नौ बारह दो हज़ार सोलह की डेट भी डाल दी, तो ऐसे केस में सोच बताइए क्या होगा, कौन सी डेट बैंक वाले मानेंगे, इस वाली डेट को या फिर ऊपर जो पड़ी हुई डेट है तो इस वाली डेट को। तो ये ध्यान रखिए कि ऐसे क्वेश्चन आपसे फंसाए जाते हैं। तो इसमें क्या होता है कि कभी भी जो साइन के नीचे आपकी डेट पड़ी हुई है उसको मान्यता नहीं दी जाती है, ठीक है। जो आपने चेक में यहाँ पे ऊपर डेट भरी हुई है यही मान्य होती है, फिर इसी को रेफरेंस में लेके रखा जाता है कि इसी पे आपको चेक की जो मेच्योरिटी है ये इसी पे आपकी कंप्लीट होती है। अगर ये 9 जनवरी यहाँ पे लिखा हुआ है तो 9 जनवरी से पहले पैसा आप नहीं ले सकते हैं, 9 जनवरी के बाद से आप पैसा ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे नीचे मैं चाहे 9/12 लिखूं चाहे जो भी लिखूं उसकी कोई भी मान्यता आपकी नहीं होती है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। आगे चलते हैं, फिर बात करते हैं स्टेल चेक की, ठीक है। तो स्टेल चेक आपका क्या होता है, तो स्टेल चेक ऐसा चेक होता है जिसमें जो डेट ऊपर पड़ी हुई, जैसे यहाँ पे डेट मैंने क्या डाली थी अभी जीरो नौ जीरो एक दो हज़ार सत्रह। तो अगर आप इस चेक को, ये तो पता है आपको कि इससे 9 जनवरी से पहले आप इस चेक में का कुछ भी नहीं कर सकते हैं, उसके बाद आप कितने दिन के बाद तक इस चेक से पैसा आप निकाल सकते हैं, मान लीजिए 9 जनवरी को आप नहीं जा सकते हैं तो बताइए कितने दिन का टाइम पीरियड आपको दिया जाता है, तो वो होता है आपका तीन महीने का, ठीक है, थ्री मंथ्स का। पहले ये कितना था, छः महीने था, लेकिन अब इसे बदल के कितना कर दिया गया है, तीन महीने कर दिया गया है। तो अगर आप इस चेक को लेकर के जाते हैं, मान लीजिए मई में लेके पहुंच गए, नौ पाँच दो हज़ार सत्रह में लेके जाते हैं, बैंक को देते हैं कि मुझे ये भुगतान कर दीजिए आप, तो बैंक वाले मना कर देंगे, कहेंगे चेक बेकार हो गया, किसी काम का नहीं रहा, क्योंकि तीन महीने से ज़्यादा की अवधि इसने प्राप्त कर ली है, जो कि ऊपर यहाँ पे डेट पड़ी हुई है। ये फिर से बता दूं, यहाँ पे अगर साइन करते हुए जो डेट डाली होगी इससे कोई मतलब नहीं होगा, ऊपर जो डेट पड़ी हुई है इसकी तीन महीने की अवधि पार हो जाएगी, तो ये चेक क्या कहलाएगा, स्टेल चेक, इसका कोई भी यूज़ आपका नहीं होता है। पहले ये अवधि छः महीने की थी, अब इसे तीन महीने कर दिया गया है। अगर आपके पास पुरानी बुक्स वगैरह होंगी तो उसमें छः महीने ही लिखा होगा, तो उसी को मत पढ़िएगा, थोड़ा सा अपडेट हो जाइएगा, तीन महीने उसे वहाँ पे बदल के कर लीजिएगा। और इससे रिलेटेड ऐसा कोई कानून नहीं लिखा गया है कि स्टेल चेक का मतलब क्या होगा कि तीन महीने, तो आज से दो साल बाद भी ये तीन महीने ही होगा। हो सकता है कि आज से कुछ महीनों बाद इसकी डेट या इसके महीनों को बदल के फिर से छः महीने कर दिया जाए, क्योंकि इसके बारे में कोई भी ऐसा फिक्स्ड रूल नहीं है कि इसकी एक्सपायरी पीरियड क्या होती है। कई बार बैंक वाले अपने खुद से भी एक्सपायरी पीरियड चेक के ऊपर ही लिख के रखते हैं कि ये चेक कितने महीने तक वैलिड होगा। जैसे यहाँ पे डेट लिखी हुई है तो साथ में ये नीचे ये भी लिखा होता है कि ये केवल तीन महीने तक वैलिड होगा या चार महीने तक वैलिड होगा या तीन दो महीने तक वैलिड होगा, वो बैंक वाले खुद भी लिख करके रखते हैं। तो इस केस में आपको देखना होगा कि यहाँ पे एक जनरल प्रोसीजर क्या है या जनरल एक रूल क्या अभी चल रहा है आपका, तो अभी आपका तीन महीने चल रहा है, इसी को लेकर के आपको चलना होगा। फिर आगे बात करते हैं मल्टीलेटेड चेक। मल्टीलेटेड चेक का मतलब क्या है? मल्टीलेटेड चेक भी आपका एक चेक का ही टाइप है, लेकिन उसकी खासियत क्या होती है कि ऐसा चेक जो फट गया हो, ठीक है, कई टुकड़ों में बट गया हो। क्या लिखा है, when a cheque is torn into two or more pieces and presented for payment. जैसे इस चेक में मान लीजिए यहाँ पे ऐसे कट गया हो, ये अलग फट गया हो, यहाँ से ये अलग फट गया हो, ये अलग फट गया हो, ये आपका जो अमाउंट लिखा गया थोड़ा सा मिट गया हो, तो ऐसे चेक को जब आप प्रेजेंट करेंगे बैंक में तो इस चेक को उठा के फेंक देंगे, कहेंगे इसका कोई भी मतलब नहीं है, इस पर कोई भी आपको पेमेंट नहीं मिल सकती है। The bank will not make payment against such a cheque without getting confirmation of the drawer. तो ये खैर ये आपका कंफर्मेशन वगैरह कुछ होता नहीं है, ये तो कहने की खैर बात होती है। आपका अगर इस तरह का कोई भी आप चेक लेके जाते हैं जिसमें ये सब मिटा उटा रहता है, ऊपर मान लीजिए नाम में एक आध स्पेलिंग मिसिंग है, या यहाँ पे जो लिखा हुआ है ये मिसिंग है, या फिर आपका जैसे यहाँ पे नीचे आजकल जैसे स्ट्रिप आती है, ये आपकी स्ट्रिप इसमें कोई खराबी आ गई, या नीचे जो आपके माइकर नंबर वगैरह लिखे रहते हैं उसमें कोई खराबी आ जाए, या कोई डिजिट आपका मिटा होता है, तो वो आपका मल्टीलेटेड चेक के तहत ही उसे रिजेक्ट कर दिया जाता है।
तो ध्यान रखिएगा कि अंदर की इंफॉर्मेशन अगर थोड़ी सी भी आपकी टॉर्न हुई या इरेज्ड हुई तो उसे एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। इसके हाँ कॉर्नर्स अगर फटे चिटे हों, जैसे ये कॉर्नर आपका फटा हो गया या इधर से कहीं पे कटा पटा हो गया, तो ऐसे केस में थोड़ा बहुत आपसे पूछने ताछने के बाद वो एक्सेप्ट कर लेते हैं, लेकिन अंदर की कोई इन्फॉर्मेशन अगर आपकी मिसिंग है फिर बहुत दिक्कत होती है। ठीक है, तो मल्टीलेटेड चेक का मतलब ये होता है। आगे चलते हैं, फिर बात करते हैं गिफ्ट Cheques की। तो गिफ्ट चेक जैसा कि आपको नाम से ही पता है, गिफ्ट का मतलब कि अगर आप किसी को, जैसे हमारे यहाँ क्या होता है शादियों में या फिर बर्थडे पे या किसी भी प्रोत्साहना के लिए, किसी अवार्ड के लिए चेक देते हैं। जैसे आपने देखा नहीं होगा कि दिया जाता है चेक आपका, जैसे मैन ऑफ द मैच होते हैं खिलाड़ी तो उनको इतना बड़ा सा चेक मिलता है, तो एक तरह का वो क्या है, अवार्ड है। तो वो जो आपका चेक होता है जो किसी को आपको देना होता है, आप उसे गिफ्ट करना चाहते हैं तो उसे आपको बैंक से स्पेशली खरीदना पड़ता है। वो आपका ऐसे चेकबुक नहीं होता है जैसे हमको मिलती है, वो आपका थोड़ा सा डेकोरेटिव फॉर्म में होता है और उसके लिए थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ता है। यहाँ पे लिखा हुआ gift cheque, it is cheque decorative form issued for a small extra charge by the bank, कि थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा चार्ज करना पड़ता है उसको, और आप कितनी भी संख्या में उसे आप खरीद सकते हैं और किसी को भी किसी ओकेजन पे आप दे सकते हैं, चाहे वो बर्थडे हो, चाहे वेडिंग गिफ्ट हो, ऑनर गिफ्ट हो, ठीक है, ये ऐसा ही स्मार्ट गिफ्ट हो, कुछ भी हो, आप उसे दे सकते हैं। ठीक है, तो गिफ्ट चेक का ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गिफ्ट चेक का मतलब आपका सिंपल चेक ही है, बस थोड़ा सा डेकोरेटिव होता है ताकि दिखने में अच्छा लगे और आप किसी को गिफ्ट करें तो उसे भी पसंद आए। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं ट्रेवलर्स चेक। ये क्या होता है, आपका एक तरह का चेक होता है जो कि आपके ट्रेवलर्स के लिए ज़्यादातर बनाया गया है कि उनकी सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए जो लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, एक शहर से दूसरे शहर या फिर एक देश से दूसरे देश जाते हैं, उनके लिए बनाया गया है। एक इस तरह का चेक होता है जो कि आपके वर्ल्ड वाइड कहीं भी एक्सेप्ट कर लिया जाता है बहुत ही आसानी के साथ, कोई भी दिक्कत की बात नहीं होती। ये आपका मैटर नहीं करता है कि आप किस देश के बैंक से चेक ला रहे हैं या किस देश के बैंक में चेक डाल रहे हैं। तो ऑलमोस्ट कहते हैं कि हर जगह ये एक्सेप्ट हो जाता है। और इस चेक की खास बात क्या होती है, इसकी खास बात एक तो ये होती है कि कहीं भी एक्सेप्ट हो जाता है, लिखा हुआ है एवरीवेयर। और दूसरी इसकी खास बात क्या होती है कि ये बहुत सारे डिनोमिनेशंस में उपलब्ध होता है, बहुत सारे डिनोमिनेशंस में, और बहुत सारे आपके जो करेंसी फॉर्मेट्स होते हैं उसमें भी उपलब्ध होता है, चाहे डॉलर में लीजिए, चाहे पाउंड में, चाहे रुपीज़ में, किसमें भी लीजिए आपको मिल जाता है। और इसमें क्या होता है कि कोई भी एक्सपायरेशन फीचर नहीं होता है, ये सबसे बड़ी खास बात है। आपसे पूछा जा सकता है क्वेश्चन कि आप बताइए कि क्या आपसे इसे दे सकते हैं कि बताइए ये कथन सत्य है असत्य है कि आपके जो चेक, सभी तरह के जो चेक होते हैं उसमें एक्सपायरेशन पीरियड होता है। तो अगर आपको ट्रेवलर्स चेक का ये फीचर नहीं पता है तो आप कह देंगे हाँ सबका तीन महीने का समय होता है, टिक लगा के आ जाएंगे, एकदम सही है। जबकि क्या है, गलत है ये बात। जबकि ट्रेवलर्स चेक क्या होता है, उसका एक्सपायरेशन फीचर वहां पे यही है कि उसमें कोई भी एक्सपायरेशन आपका पीरियड होता ही नहीं है।
आप आसानी से चेक, आपको कहीं जाना है तो आप ट्रेवलर्स चेक अपने बैंक से प्राप्त कर सकते हैं। जो भी आपको यूज़ करना हो उसे आप यूज़ कर लीजिए जहां भी आप जा रहे हो। बाकी के जो बचे हुए हैं उनको आप जब दोबारा जाइए तो फिर से यूज कर लीजिए। अगर आपको नहीं काम है तो आप अपने बैंक में लेके जाइए, उन Cheques को जमा करिए और उन Cheques को जितने में आपने खरीदा था वो अमाउंट कुछ भी आपका कटपिट के जो भी थोड़ा बहुत होगा वो आपको पूरा का पूरा पैसा मिल जाता है। तो ये बहुत खास बात होती है इस चेक की। तो ध्यान रखिएगा ट्रेवलर्स चेक में कोई भी एक्सपायरेशन पीरियड नहीं होता है, पूरे वर्ल्ड में यूज़ किया जाता है और इसको कई सारी करेंसीज फॉर्मेट में हम प्राप्त कर सकते हैं। फिर आगे बात करते हैं, एक आपका आखिरी रह गया, क्या है ये बैंकर्स चेक। बैंकर्स चेक क्या है? The bankers cheque is an instrument issued by the bank on the behalf of customer containing an order to pay a certain sum of money to a specified person within the city. मतलब कह रहे हैं कि ये आपका एक इस तरह का चेक होता है जो कि बैंक आपका इश्यू करता है किसी भी व्यक्ति के लिए, अपने कस्टमर, जो भी उसका कस्टमर होगा उसके बिहाफ पे, कि आप इस व्यक्ति को इतना रुपए इस शहर में आप दे दीजिए। तो इस तरह का जो चेक होता है वो क्या कहलाता है? बैंकर्स चेक कहलाता है। और ये जो चेक होता है इसकी वैलिडिटी हालांकि तीन महीने होती है, लेकिन किसी भी लीगल फॉर्मेलिटीज में अगर चेक का आपका फंस जाता है, तीन महीने तक का ज़्यादा समय लगता है, तो इसे रीवैलिडेट भी किया जा सकता है। देखिए ये भी आपका आ जाता है कि बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस नहीं कि तीन महीने के बाद आपका ख़राब हो जाएगा, लेकिन अगर आपका चेक फंसा रह जाता है तो फिर से इसे रीवैलिडेट कर सकते हैं। और इस चेक की खास बात क्या होती है कि इसे डिसऑनर नहीं किया जा सकता है, क्योंकि इस चेक में जो पेमेंट होती है वो प्री पेमेंट होती है, मतलब पेमेंट पहले ही हो गई होती है, तो इस चेक को डिसऑनर नहीं किया जा सकता। ये इसकी सबसे बड़ी खास बात होती है। तो ये आपका क्या होता है, बैंकर्स चेक कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखे क्या चेक के अलग अलग टाइप, दस टाइप देखे। एक पाँच मिनट का या दो मिनट का समय लेते हैं, थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, जिससे हमको एक मोटा मोटा आइडिया दिमाग में बैठ जाए कि क्या आपके यहाँ पे Cheques होते हैं और टाइप्स क्या हैं इनके। चलिए सबसे पहले बात करते हैं बेरर चेक की। बेरर चेक का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे एक तो ऑन और बेरर लिखा होता है, दूसरा मतलब क्या होता है कि इस चेक में जो भी अमाउंट भरा गया है, जिसके नाम पे भी हो, जो भी इस चेक को प्राप्त करेगा वो कैश में ट्रांजेक्शन कर सकता है इस, इस चेक को ले जाकर के बैंक में, और उससे कोई भी सवाल जवाब करने का वैसे तो अधिकार नहीं होता है बैंक का, लेकिन अपने हिसाब से कर सकते हैं। लेकिन कोई भी इससे पैसा निकाल सकता है, तो बहुत ज़्यादा इसमें आपका सिक्योरिटी का लॉस होता है कि इस चेक को अगर कोई पा गया आपका बेरर चेक, तो वो आपसे पैसे निकाल सकता है और आप उसके खिलाफ कुछ कर भी नहीं पाएंगे, ठीक है, क्योंकि उसका कोई ट्रेस मौजूद नहीं हो पाएगा किसने निकाला है, क्योंकि यहाँ पे कैश ट्रांजेक्शन आपका यूज होता है। ओके, दूसरा टाइप आपका था ऑर्डर चेक। ऑर्डर चेक का मतलब क्या है कि जिसके नाम पे चेक है केवल उसे ही पैसा दिया जाएगा, उसे लेकर के कोई भी जाएगा तो वैसे उसको पैसा नहीं मिलेगा, जैसा कि बियरर चेक में था। दूसरी खास बात इसकी मैंने आपको क्या बताई थी कि यहाँ पे आप याद रखिएगा कि ऑर्डर चेक में ये ट्रांसफरेबल भी होता है। ट्रांसफरेबल कैसे होता है ये भी मैंने बताया आपको कि पीछे लिखा जाता है जिसको भी ये चेक ट्रांसफर करना होता है। तो तीसरा हम आ गए थे क्रॉस चेक पे, मतलब क्या कि हम अगर यहाँ पे लेफ्ट अपर लेफ्ट कॉर्नर पे दो पैरेलल लाइंस अगर ड्रॉ कर देते हैं और उसके बीच में अकाउंट पे ही लिख देते हैं, नॉट निगोशिएबल वगैरह लिख देते हैं, या ना भी लिखें, केवल दो पैरेलल लाइंस अगर ड्रॉ कर दें तो आपका क्रॉस्ड चेक हो जाता है। और ऐसे चेक की खास बात क्या होती है कि इसमें आपका कैश ट्रांजेक्शन नहीं होता है, केवल और केवल ये अकाउंट पे ही होता है कि जिस भी व्यक्ति के नाम पे ये चेक होगा उसी के अकाउंट में ये पैसा जाएगा जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है। फिर आ गए थे हम अनक्रॉस चेक पे। अनक्रॉस चेक का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे आपका पैरेलल लाइंस कोई भी यहाँ पे ड्रॉ नहीं होती, ये बियरर चेक भी हो सकता है, ऑर्डर चेक भी हो सकता है। तो इस तरह का अगर चेक किसी को मिलता है तो वो आसानी से इस चेक का कैश ट्रांजेक्शन भी कर सकता है, मतलब चेक को कहीं भी जाके बैंक के काउंटर पे प्रस्तुत करेगा और इसके बदले में वो कैश में पैसा ले लेगा। तो ऐसे में आप पता नहीं कर पाएंगे कि ये चेक अगर आपका खो गया तो इस चेक से किसने पैसे निकाले। पांचवा आपका टाइप मैंने बताया पीडीसी, आपका पोस्ट डेटेड चेक। इसका मतलब क्या होता है कि जब आप कोई चेक दें वो कब की डेट का हो कि जो अभी आई नहीं हो, मतलब फ्यूचर की डेट का जो चेक होता है उसे पीडीसी कहते हैं, पोस्ट डेटेड चेक कहते हैं। और ऐसे केस में क्या होता है, खास बात यह है कि इसमें जो डेट ऊपर यहाँ पे मेंशन होती है चेक की, उससे पहले आप पैसे नहीं निकाल सकते हैं, वो डेट आने के बाद ही आप वो पैसे को विदड्रॉ कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट बात करते हैं स्टेल चेक की, जो मैंने बताया कि आपकी यहाँ पे जो भी आपका चेक की डेट है उससे तीन महीने के अंदर अगर आपने पैसे नहीं निकाले या उस चेक को प्रस्तुत नहीं किया तो तीन महीने के बाद वो चेक क्या हो जाएगा, आपका खराब हो जाएगा और उसे क्या कहेंगे, स्टेल चेक कहेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं मल्टीलेटेड चेक की। तो मल्टीलेटेड चेक का मतलब क्या होता है, जब भी आपका चेक कटा फिटा हो या फिर उसमें जो इन्फॉर्मेशन दी गई हो वो आपकी मिटी हुई हो, तो ऐसे चेक को मल्टीलेटेड चेक कहते हैं और ऐसे चेक को बैंक वाले एक्सेप्ट नहीं करते हैं पेमेंट करने के लिए। हालांकि अगर कोने पे यहाँ पे कुछ भी फटा चिटा होता है तो ऐसे केस में थोड़ा सा रियायत बरती जाती है। आठवां बात करते हैं गिफ्ट चेक की। मैंने बताया आपको अगर किसी को गिफ्ट करना है तो इस तरह के चेक आप बैंक से खरीद सकते हैं, थोड़ा सा स्मॉल एक्स्ट्रा चार्ज दे करके, क्योंकि डेकोरेटिव फॉर्म में होते हैं, और किसी को भी गिफ्ट कर सकते हैं। और गिफ्ट करेंगे तो वो उस उसका नाम वहाँ पे प्री प्रिंटेड होता है जिसको भी आप गिफ्ट गिफ्ट कर रहे हैं। तो उसके बाद क्या होता है कि वो जो अमाउंट होगा वो अपने अकाउंट में या तो ले सकता है, या फिर अगर आपने यहाँ पे पैरेलल लाइंस नहीं ड्रॉ की हैं तो वो आपका कैश ट्रांजेक्शन भी ले सकता है। नौवां बात की थी हमने ट्रेवलर्स चेक की। तो ये आपका चेक होता है ट्रेवलर्स के लिए होता है, मतलब कोई भी व्यक्ति इस्तेमाल कर सकता है जो कि एक स्थान से दूसरे स्थान जा रहा है और उसको ज़रूरत है पैसों की, तो अगर उसको करेंसी फॉर्मेट में अगर बदलना है तो अलग-अलग करेंसीज के अलग-अलग डिनोमिनेशंस के, डिनोमिनेशंस का मतलब क्या है, जैसे हमारे पास होती है ना दस रुपए की नोट, सौ रुपए की नोट, पचास रुपए की नोट, तो इसे डिनोमिनेशंस बोले जाते हैं। तो अलग-अलग डिनोमिनेशंस के चेक वो ले सकता है जिसका यूज वो पूरे वर्ल्ड में कहीं भी कर सकता है। और इस तरह के जो चेक होते हैं वो हर जगह एक्सेप्टेबल होते हैं। और ख़ास बात इसकी क्या होती है कि इसका कोई भी एक्सपायरेशन पीरियड नहीं होता है। जब आपको यूज़ करना है चेक आप यूज़ करिए, आपका काम खत्म हो गया तो आप अपने बैंक में लाके जो चेक आपके बचे हुए हैं उन्हें लौटा सकते हैं और आपको वापस पैसा मिल जाएगा। या फिर जब आप दोबारा जाएं तो फिर से इसे यूज कर सकते हैं क्योंकि इसका कोई भी एक्सपायरेशन पीरियड नहीं होता है। इस चेक की खास बात क्या होती है कि अगर ये चेक आपका खो जाता है तो ऐसे केस में आपको 24 घंटे के अंदर सूचित करना होता है अपने कंसर्न बैंक को कि आपका एक तरह का एक चेक खो गया है, जिसे बाद में क्या होता है कि वो उसे कैंसिल कर देते हैं, फिर वो चेक लेकर के भी कोई व्यक्ति अगर जाता है तो उसे कोई भी पैसे नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या होता है, ट्रेवलर्स चेक आपका होता है। नेक्स्ट बात करते हैं बैंकर्स चेक की। तो ये एक तरह का चेक होता है जिसमें प्री पेमेंट होती है। इसकी खास बात यही है कि इसमें पहले से ही पेमेंट हो गई रहती है और आपका ये जो चेक होता है बैंक के द्वारा इशू किया जाता है अपने कस्टमर के बिहाफ पे, और इसकी भी वैलिडिटी तीन महीने होती है, लेकिन इसकी वैलिडिटी को किसी भी लीगल फॉर्मेलिटीज़ में अगर ये फंसा हुआ है आपका चेक तो उसके तहत जाकर इसे रीवैलिडेट भी किया जा सकता है, मतलब तीन महीने से आगे की डेट का भी किया जा सकता है। और दूसरी बात इसकी क्या है, क्योंकि यहाँ पे प्री पेमेंट होती है तो इसे डिसऑनर भी नहीं किया जा सकता है। तो ये थे आपके दस टाइप के Cheques. खास बात क्या थी ये भी मैंने यहाँ पे रिवाइज कर दी आपके लिए। अब बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चंस की। तो ये आपका क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, एक होमवर्क सा दे रहा हूँ, इसे आप करिएगा। अगर आपको समझ में आए तो आप इसका आंसर जरूर करिएगा, चाहे किसी से पूछ के करिए, चाहे कहीं से देख के करिए, गूगल करके करिए, कोई मतलब नहीं है, लेकिन आप समझ गए हो तभी आंसर इसका करिएगा कि चेक जो होता है उसे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट क्यों कहा जाता है। ये मुझे आप बताइएगा कि इसे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट क्यों कहा जाता है। तो ये आप मुझे आंसर करेंगे अगर आपको ये समझ में आता है कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट इसे क्यों कहा जाता है, आता है तो आंसर करिएगा। और इसका जो आंसर होगा, मैं चेक से रिलेटेड जो दूसरी आपकी वीडियो होगी इसका एक पार्ट और बनाऊंगा जिसमें आपको चेक से रिलेटेड और सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा, चेक ट्रंकेशन सिस्टम के बारे में बताऊंगा क्या होता है, कैसे आपका परफॉर्म होता है, साथ ही साथ आपके चेक से रिलेटेड कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं जैसे माइकर कोड क्या होता है और सारी चीज़ें क्या होती हैं, सिक्योरिटी फीचर, उसके बारे में भी बताऊंगा। तो उसमें ही मैं इसका भी आंसर दूंगा, तो आप भी बताइएगा कि ये चेक निगोशिएबल क्यों होता है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे आप कमेंट करके बताइएगा कि चीज़ें आपको समझ में आई कि नहीं, और अगर कुछ नहीं समझ में आया तो मुझे बता दीजिएगा कमेंट करके, ताकि मैं फिर से उसे रिपीट कर दूंगा जब नया वीडियो बनाऊंगा। तो वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए, बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है। इसके मोटे मोटे टाइप्स हैं, दस टाइप, इसके अलावा इसके बहुत सारे नाम होते हैं तो कुछ और टाइप भी बन जाते हैं। तो जैसे आपका सेल्फ चेक हो गया, सेल्फ चेक का मतलब क्या है, जो आप खुद के लिए काटते हैं, तो ये सब आपके मेनली चेक के टाइप में नहीं आते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत ही कॉमन आपके टर्मिनोलॉजीज होते हैं। तो आपको अगर वीडियो पसंद आया है तो कमेंट करिए, लाइक करिए, दोस्तों के साथ इसे शेयर करिए जिससे और लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। इस वीडियो में बस इतना ही। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे इस तरह की जो वीडियोज़ हैं वो आपको मिलती रहें और आपकी प्रिपरेशन और अच्छी होती रहे। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.